जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम जानेंगे कि सवामणी और अर्जी बालाजी की क्यों लगाई जाती है, क्या इसका महत्व होता है। दोनों बातों का ध्यान रखते हुए जो है आज की वीडियो होने वाली है, तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर हमेशा बरसती रहे और मेरी माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की, जय श्री राम। सवामणी और अर्जी क्यों लगाई जाती है? किसी व्यक्ति ने क्वेश्चन हमारे से रखते हैं तो हम उसका जवाब, मैं कहा क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनी जाए, क्योंकि जब एक व्यक्ति का क्वेश्चन है तो कईयों का ये क्वेश्चन भी होगा कि अर्जी है क्या। वैसे तो अर्जी पर हमने बहुत सारी वीडियो बना रखी हैं और सवामणी पे मेरी एक वीडियो बनी हुई है, तो आज मैं दोनों के बारे में ही बताऊंगा आपको कि दोनों हैं क्या। वैसे तो ये दोनों ही इच्छा पूर्ति के लिए है, लेकिन मकसद अलग-अलग हो सकते हैं। अब अर्जी जो होती है वो बाबा के दरबार में लगाई जाती है जब कोई दुष्ट आत्मा या कोई परेशान आत्मा या कोई ऐसी आत्माएं हमारे घर में उपद्रव मचा रही होती हैं, घर के संतुलन को बिगाड़ रही होती हैं, घर के अंदर किसी भी प्रकार की अपनी अशांति और हमारे घर के अंदर दरिद्रता का वास कर रही होती हैं, तो ऐसी आत्माओं से बचने के लिए हमें श्री बालाजी महाराज मेहंदीपुर दरबार या हनुमान जी महाराज के श्री चरणों में अर्ज लगानी पड़ती है।
अशांति।
अर्ज लगाने से हनुमान जी, जैसा कि आपको पता है कि कलयुग में प्रधान रूप के देवता हैं और जागृत शक्ति है, उस जागृत सरकार के आगे हमें एक अर्ज देनी पड़ रही है। हम एक अर्ज देते हैं, उस अर्ज से अब मर्ज बाबा की होगी कि उस पर मोर कब लगेगी। जिस प्रकार से कोई दुष्ट आत्मा हमारे घर के अंदर प्रवेश कर चुकी है, अब वो प्रवेश कर चुकी है, अब हम बाबा के दरबार में जाकर या बाबा के श्री चरणों में अर्जी लगा दी है हमने। अर्जी हमारी मर्जी तुम्हारी, कृपा करियो रे। तो हमने अर्जी लगाने के दौरान ये कहा कि हे बाबा, हमारा नाम ये है, हमारे पिता का नाम ये है, निवासी ये है, हमारी ये अर्ज स्वीकार कीजिए। और हमारे घर के अंदर जो भी करा कराई है, ओपरी पढ़ाई है, उच्चाटन, मारसन तंत्र, अघोर, चंडी, काली विद्याएं, उनका सबका नाश कीजिए। हे बाबा, हमने आपके श्री चरणों के अंदर ये अर्ज लगाकर छोड़ दी है, अब आप जाने और आपका ये कार्य जाने। अब बाबा का कार्य होता है कि उस अर्ज पर कब फैसला लगे।
कब मंजूरी हो, क्योंकि हनुमान जी महाराज की सरकार काम करती है, श्री बालाजी महाराज की सरकार काम करती है। ये एक बहुत बड़ी सरकार है जिसके अंदर श्री प्रेतराज सरकार, श्री कोतवाल कप्तान, दीवान सरकार, माँ जगत जननी माँ काली कालिका अम्बे मैया और साथ में श्री समाधि वाले बाबा। तो ये सरकार काम करती है। उस सरकार के जरिए से सारा हर किसी का अलग अलग कार्य है। जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में पहले भी बताया है कि दीवान सरकार का मेहंदीपुर में क्या कार्य है, श्री प्रेतराज सरकार का क्या कार्य है, कोतवाल कप्तान का क्या कार्य है। तो उसी दौरान ये अर्ज जो हो बाबा के श्री चरणों में अपनी मुसीबतें, अपनी परेशानी, अपनी हर प्रकार की इन चीजों के लिए है। अब सवामणी क्या है? जैसा कि हमारा कोई बड़ा टारगेट है, कोई हम चाहते हैं कि ये प्रॉपर्टी का प्रोजेक्ट हमें प्राप्त हो जाए, या ये कार्य, या मेरे पुत्र की शादी हो जाए, या मेरी नौकरी लग जाए, या कोई बड़ा उद्देश्य कार्य है ना।
नौकरी लग
वैसे तो बाबा दस की दरखास्त से ही काम कर देते हैं, लेकिन जब हमारे भाव है, वो कहते हैं ना भक्त के जो भाव होते हैं, जब वो भाव एक रूप ले लेते हैं तो आपके भाव फिर पैसा कुछ नहीं मायने रखता प्रभु के श्री चरणों के लिए। फिर हमारे मन के भाव होते हैं कि मैं अपने बाबा को, मैं सालासर धाम में मैं हनुमान जी महाराज के नाम की एक सवा मणि लगाऊं। सवा मणि किस किस प्रकार की है, लड्डुओं की है, मैंने ये सब उस पर वीडियो बना रखी है। आप मेरे चैनल पर जाकर सवा मणि क्या है उसके पूरी डिटेल मैंने उसमें दे रखी है। अगर इसमें दूंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, तो आप उसको देख लेना जाकर। तो उस सवा मणि हमारी इच्छा की पूर्ति, जब हमारी इच्छा पूर्ण हो जाती है, हम बाबा को 50 किलो अन्न या 50 किलो मोदक की, या उसके दौरान सवा मणि के अलग अलग रूप है, या बर्फी बेसन की होती है, तो इस प्रकार से 50 किलो अन्न का दान जो है हम अपनी तरफ से करना चाहते हैं प्रभु की कृपा से, क्योंकि उसकी हमारी इच्छा को पूर्ण किया गया है। तो सवा मणि है, इच्छा कोई भी हो सकती है इसके अंदर। ये दोनों ही कार्य इच्छा के हैं, अर्जी से भी ये कार्य हो सकता है, सवा मणि से भी हो सकता है। जब दस की दरखास्त से कार्य ना हो तो अर्जी लगाओ, जब अर्जी से कार्य ना हो तो सवा मणि लगाओ। तो बाबा कार्य तो आपके होंगे, देरी जरूर है प्रभु के श्री चरणों में, लेकिन अंधेरी नहीं है। हमेशा आपको बाबा के प्रति अटूट विश्वास होना चाहिए। जिंदगी में हर कार्य विश्वास से होता है, हर रिश्ता भी विश्वास होता है, पति पत्नी का रिश्ता भी विश्वास से होता है, घर गृहस्थी का रिश्ता भी एक विश्वास से होता है। अगर हमें बाबा के प्रति अटूट विश्वास उत्पन्न रहेगा हमारे हृदय के अंदर, आज नहीं तो कल आपकी अर्जी, आपकी सवामणी स्वीकार जरूर होगी। अगर आपने भी कोई सवामणी या अर्ज लगा रखी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि क्या इच्छा की पूर्ति। अगर नहीं बताना चाहते तो जय श्री राम जय श्री राम लिखकर भी आप लिख सकते हो। और मैंने भी अर्ज लगाई है, अब ये मर्ज कब होगी तो ये बाबा के ऊपर है, कब उसके ऊपर तत्काल फैसला करेंगे वो, तब हमारी इच्छा को पूरी करेंगे। कई बारी इच्छा इतनी प्रबल हो जाती है कि जिस प्रकार से सूर्य का स्वभाव है, आपको पता है कि सूर्य साढ़े चार बजे उदय नहीं होता, एक नियम के अनुसार सृष्टि का एक नियम है। उसी प्रकार से बच्चे, जिस प्रकार से हम जब हमारे माँ बाप हमें बचपन से ही मोटरसाइकिल, हैवी चीज़ें, हैवी व्हीकल नहीं लेके देते, उसी प्रकार से हमारे पिता परम पिता परमात्मा श्री बालाजी महाराज, हनुमान जी महाराज हमें भी जानते हैं कि मेरे बच्चे को क्या ज़रूरत की चीज़ है, क्या चीज़ चाहिए इसको और किस चीज़ के लिए अर्ज लगा रहा है।
समय पे।
उस अर्ज को पूरी करने के लिए उस समय का निधान करते हैं, वो समय को देखते हैं। जब वो समय बलवान हो जाएगा, जब वो समय इसके अनुकूल हो जाएगा, तब उसके दौरान ही उस इच्छा को पूरी किया जाता है। तो बाबा के श्री चरणों में अगर अर्ज लगाई है या सवामणी लगाई है या दरखास्त लगाई है, तो मैं श्री बालाजी महाराज से सच्चे मन से ये प्रार्थना करता हूँ, जो जो भक्त आपके दरबार में आकर अर्जी और सवा मणि और दरखास्त लगाता है, हे बाबा उनकी सबकी दरखास्त स्वीकार हो, ऐसी मेरी कामना है अपने इष्ट देव के आगे। और मेरी जगत जननी माँ भवानी अंबिके से यही प्रार्थना करता हूँ कि उनके घर में कभी अन्न का वास खत्म ना हो। तो हे मातेश्वरी, ये भी मेरी स्वीकार कीजिए। जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।